So welcome back to Gaming Era. तो क्या हाल है आप सब लोगों के, उम्मीद करता हूँ सब कुछ बढ़िया ही होगा। तो वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं टीम गॉडलाइक के साथ। सो रिसेंटली हुए LAN Event में आपने देखा होगा कि गॉडलाइक की परफॉर्मेंस हमें काफी लो देखने को मिली एंड गॉडलाइक से काफी लोगों को काफी एक्सपेक्टेशन थी जो पूरी नहीं हुई एंड इसी के चलते स्पीरो ने गॉडलाइक के डाउन फेस के बारे में बात करी।
गया गॉडलाइक के लिए पीएमजीसी के बाद। I think उनका माइंडसेट खराब हो गया। उनका जो you know कहते हैं ना कि एक रिदम थी, वो रिदम टूट गई और वो रिदम वापस नहीं आ रही। I don't know क्या, मेरे ख्याल से एक दूसरे के अंदर जो बिलीफ है वो खत्म हो गया है, या तो आईजीएल के अंदर जो बिलीफ है वो खत्म हो गया है। और ऑल these teams, जब भी एक बड़ा टूर्नामेंट होता है ना तो एक बदलाव आता है, बदलाव आता है। वो बदलाव के बाद कुछ टीमें टिक पाती हैं, कुछ टीमें नहीं टिक पाती। बहुत सारी टीमों में बदलाव आया, बहुत सारे यंग प्लेयर्स आए। वो जो डर नाम का फैक्टर था ना टीमों के अंदर, जब भी कोई टीम गॉडलाइक के सामने आती थी वो डरती थी कि गॉडलाइक हम पे रश ना कर दे। अब सिर्फ गॉडलाइक नहीं, अब TSM भी अच्छा खेलती है, एक्सो की स्मार्टनेस देखने को मिल गई है, तो लोगों को स्ट्रैटेजी की वैल्यू समझ आई है। Strategies are everything and now this game is all about strategy. Gun game की प्रैक्टिस तो सभी करते हैं, बट जीतता वो है जो अब स्ट्रैटेजी के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ आगे जाता है। और I think कहीं ना कहीं पीएमजीसी के बाद गॉडलाइक का कॉन्फिडेंस डाउन हुआ है और वो डाउनफॉल के बाद वो अभी तक उठ नहीं पाए हैं। I feel के बिलीफ नहीं रहा उनके अंदर आ, अपने ही साथी प्लेयर्स के बीच में, क्योंकि वो बात आ नहीं रही है, वो टीम वर्क नहीं देखने को मिला। But still we are just speculating, हमें नहीं पता श्योरिटी क्या है अंदर टीम के क्या हो रहा है, but I think they can make a comeback. But जो चेंजेस आए हैं, जो बदलाव आए हैं, वो बाकी टीमों के लिए बहुत अच्छे साबित हुए हैं। जो गॉडलाइक ने बदलाव करने की कोशिश करी वो अच्छी नहीं हुई।
एंड साथ ही साथ Saumraj से पूछा जाता है कि क्या क्लच गॉड रिटायरमेंट ले सकते हैं इन फ्यूचर, तो Saumraj डिनाई करते हैं कि अभी तो क्लच गॉड को ई स्पोर्ट्स में बहुत टाइम है। अब वीडियो में आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं Team Xspark के बारे में। सो सेम लाइक गॉडलाइक काफी लोगों को टीएक्स से भी काफी ज्यादा उम्मीद थी कि Team Xspark के प्लेयर्स को LAN का काफी एक्सपीरियंस है तो मे बी वो काफी अच्छा परफॉर्म करे, बट ऐसा नहीं हुआ। एंड उन्हीं के डाउनफॉल पर Gyrogod ने कुछ ये कहा कि बेसिक और कोऑर्डिनेशन में लैक होने की वजह से वो काफी वर्स्ट सिचुएशन पर थे एंड उनको मावी की इंपॉर्टेंस यहाँ पर फील हुई एंड वो सब समझ रहे हैं, ओवरकम करेंगे वीकनेसेस को एंड ये LAN एक रियलिटी चेक था। ऑल्सो टीएक्स के डाउनफॉल पर और भी ओपिनियंस हमें देखने को मिले।
Xspark, the biggest bummer was Mavi not being there, right? Uh, as an IGL, I consider Mavi more experienced, right?
hmm
Not that ki, uh, 420 is any bad.
Hmm
420 भी अच्छा IGL है, he has done good job.
Hmm
But their team is more comfortable around playing with Mavi. अब हर एक IGL का खिलाने का तरीका अलग रहता है।
हाँ।
अब now the biggest challenge with Xspark was at a shortest, uh, like इतने short span of time में they had to get new players in and at the same cost, like अभी देखो जितने भी टीयर वन टीम्स है ना वो ऑलरेडी एस्टैब्लिश हो चुके हैं, वो नहीं छोड़ना चाहेंगे।
हम्म हम्म
आप भले उनको जितना तू अभी निंजा को जाके बोल कि भाई तू आ जा, वो नहीं आएगा क्योंकि वो अपना टीम के साथ सिनर्जी बैठ चुका है एंड he is like कि मैं इस टीम के साथ जीत सकता हूँ।
हाँ ऑब्वियसली। hmm हम्म
जो अब सबसे दिग्गज दिग्गज प्लेयर है मार्केट में वो सबको ही टेकन है ऑलरेडी, फैक्टर आ जाता है।
हम्म
तो इनको इतने शॉर्ट स्पैन में they had to create a team. अब मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर एक नई टीम बनती है तो एटलीस्ट तीन महीना चार महीना उस टीम को घिस के ग्राइंड करना पड़ेगा और दुनिया भुला के ग्राइंड करना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
But best part about LAN event was top fraggers की लिस्ट में ब्लेज को एक्सक्लूड करके सभी TSM मेंबर्स दिखे एंड ब्लेज भी दिख सकते थे, but the real reason was कि ब्लेज बीमार थे एंड स्टिल इसके बाद भी उन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म किया। वीडियो में आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं हम आज के Sponsor के बारे में, जो है वन एक्स बेट, एक ऐसा एप्लीकेशन जहां से आप काफी सारे पैसे कमा सकते हो अपने फेवरेट टीम की हेल्प से। एंड आप यहां पर प्रेडिक्ट कर सकते हो मैचेस को Call of Duty, Dota 2, Valorant, C S GO, League of Legend के टूर्नामेंट्स में एंड यार काफी सारा प्रॉफिट यहां से अर्न कर सकते हो। एंड वन एक्स बेट यार बहुत ज्यादा ट्रस्टवर्दी एप्लीकेशन है जिसके पार्टनर्स भी हैं जैसे E S L, we play and यार आईपीएल के चैंपियंस भी जैसे Dwayne Bravo, famous cricketer like Yuvraj Singh, FC Goa, Bengaluru Bulls and यार और भी काफी सारे। एंड आप यार वन एक्स बेट पर इजीली रजिस्टर कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में मेरे दिए हुए लिंक से एंड मेरा promo code one X gaming use करके, जिसको यूज करने पे आपको मिलेगा छब्बीस हजार I N R का welcome bonus. सो ज्वाइन करो one X bet and make e sports matches more exciting. अब वीडियो में आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं हम देसी गेमर के बारे में। सो देसी गेमर के जिस म्यूजिक वीडियो की हमने बात करी थी यानी सपने, वो ऑफिशियली रिलीज हो चुकी है एंड आपने अगर देखा है तो जरूर बताना कि आपको ये सॉन्ग कैसा लगा। Also moving on towards the new question, क्या इंडियन टीम्स रेडी है इंटरनेशनल लेवल पर कंपटीशन देने के लिए? Well here's an opinion and kind of an answer to it.
जो बाहर का सिनेरियो है, तुमने भी गेम देखा है, बाहर के सिनेरियो में रोटेशंस हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, उनका फायर पावर।
हम्म।
वो लोग अगर आर आर क्यू, चलो अब तो है ही नहीं, नोवा, इन सबको तुम देखो तो वो एक लाइन से घुसते चले जाते हैं जोन में मारते मारते, नो डाउट कभी फ्लैंक हो रहा है इधर उधर से। इंडिया में क्या है, इंडिया में ज्यादा लोग फोकस करते हैं थे आईजीएलिंग पे बहुत ज्यादा, बट जब बैन हुआ है ना तो सबने फोकस किया फायर पावर पे।
हम्म।
अब क्या है कि फायर पावर तो बढ़ गया हमारे पास, बट अब आईजीएल्स कम हो गए, तो अब वापस से आईजीएल लाया जा रहा है।
हम्म।
लेकिन अब जब आईजीएल मुझे लगता है छह महीने और लगेंगे, जब सारे टीमों के पास एक परफेक्ट आईजीएल रहेंगे ना, फायर पावर अब सबके पास, तुम कोई भी टीम ले लो, फायर पावर कम किसका हो, किसी का भी नहीं है।
हम्म।
एक्सो कहां से, जी कहां से, TSM कहां से, गॉडलाइक कहां से, सोल कहां से, ओरांगुटान, केमिन, सबके पास दो ऐसे बजरकर्स हैं जो फाड़ देते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो इंटरनेशनल सिनेरियो में आईजीएलिंग तो है, बट उनका जो फायर पावर, एक और दो तीन सीन तुमने देखे होंगे कि एक टीम है जोन के बीच में, तीन तरफ से टीमें आ रही हैं, अब सबको रोक रहे हैं वो लोग।
हम्म।
इंडियन टीम्स पहले वैसा नहीं कर पाती थी, जैसे सोल जाती थी ना, सो सोल भी बच के खेलती थी, छुप के खेलती थी, निकलती थी एंड जोन में और फिर खेलती थी, एंड that's why performance अच्छा नहीं आता था।
हम्म।
बट आज मुझे इतना पता है कि इंडियन टीम सब जाएंगे ना इंटरनेशनल लेवल पे, बहुत अच्छा खेलेंगे, because they have got the fire power. TSM इस टाइम पे किसी को भी मार सकती है इंटरनेशनल में भी, वो तो कल भी पता चल गया, अगर देख वो पता टॉप अप कर गई, मैं तो हैरान ये क्या हो गया, NinjaJOD और what.
हाँ मतलब <laughs> Where
Secondly उनसे पूछा जाता है कि उनका क्या ओपिनियन है ग्लोबल ई स्पोर्ट्स के लो परफॉर्मेंस पर LAN Event के अंदर, एंड वो कुछ ये कहते हैं।
भाई जी ने जी को टारगेट नहीं किया, लोकेशन नहीं दिख रहा था। जी मोस्ट अग्रेसिव ऑफलाइन टीम। जी का रैंक कैसा है? क्या है?
चौदह, तेरह, हाँ, ऐसे ही।
चौदह, तेरह।
माया भी ऐसा बोल रहा था कि गॉडल से अग्रेसिव टीम बनाना उसको। जी मेरी फेवरेट टीम है भाई, best of luck bro. Ji like next online event में दिखाते हैं। हाँ बी एम पी एस तो आ ही रहा है ऑनलाइन। ऐसे बी एम पी एस का फाइनल्स लैन हो सकता है, चांसेस है, क्योंकि अभी अ, ये लैन हुआ तो ऑब्वियसली।
अब वीडियो में आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं हम NinjaJOD के बारे में। सो रिसेंटली NinjaJOD से पूछा जाता है कि अगर इन केस उनको गॉड लाइक से ऑफर आता है तो क्या वो एक्सेप्ट करेंगे, एंड इन रिस्पॉन्स वो डिनाई करते हैं।
Bro if you get offer for Godel what you will do? कुछ नहीं यार, अभी अभी क्यों कोई आ, अभी तो कोई टीम में नहीं जाऊँगा, अपनी टीम इतनी अच्छा बढ़िया खेल रही है और गॉडेल वाले भी अपने लाइनअप में एकदम अच्छे हैं, तो वो भी क्यों अभी किसी को लेंगे।
अब वीडियो में आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं हम ग्लोबल ई स्पोर्ट्स के बारे में। सो आप सभी ने कहीं ना कहीं देखा होगा कि ग्लोबल ई स्पोर्ट्स की परफॉर्मेंस काफी लो रही LAN Event में, एंड इसी के चलते काफी लोग ये एलिगेशन लगा रहे थे कि वो जब बूट कैंप पर थे तो इसलिए परफॉर्मेंस आ रहा था कॉज वो हैक यूज कर रहे थे, एंड ऐसे एलिगेशन उन पर लगते हुए हमें नजर आए। वेल इसी के चलते मायावी ने एक रिप्लाई दिया उन सभी को जो हैकिंग एलिगेशन उन पर लगा रहे हैं।
और अटेंशन चाहिए उसको, मैं उसको अटेंशन दे देता हूँ क्योंकि बेचारे को ये सब करके पैसे तो मिल नहीं रहे होंगे। अटेंशन उसको चाहिए, कम से कम वो तो दे दो। पांचवी छठी वीडियो बना रहा है भाई, एक आधी और भी बना लियो। एंड एक मैं तेरे को वार्निंग देता हूँ, अगली बार अगर वीडियो में तूने मेरी फैमिली पे गाली दी तो ये अच्छा नहीं होगा, क्योंकि पिछली वीडियो में तू तू एलिगेशन लगा, वो तेरा राइट है, तेरे को कोई कुछ नहीं बोल रहा, तू एलिगेशन लगा, तेरे पास प्रूफ है तू प्रूफ दे, बट क्लिप्स उठा उठा के बातों को तोड़ मरोड़ कर करके कुछ बोलने से कुछ नहीं होगा। तुझे करना है कर, बट अगली बार अगर गाली दी तो याद रखियो कास्टिंग मैंने छोड़ दी है, मेरे को अब डर नहीं पड़ा किसी चीज का कि मुझे आगे चल के कास्टिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी। मैं अब कास्टर नहीं हूं और ना कभी करने वाला हूं, मुझे फर्क नहीं पड़ता अब इन सब चीजों से। तेरे में दम है, तू एलिगेशन लगा रहा है, तू प्रूफ कर। तूने एडमिनो पे हैकिंग एलिगेशन लगाया तो एडमिनो का प्रूफ दे और मैं उसको टीम से निकाल देता, बट मैंने उसको टीम से इसलिए हटाया क्योंकि उसके एग्जाम्स हैं। अभी कितना प्रूफ दे ये दुर्गेश भाई, दे ना प्रूफ, प्रूफ दे भाई। क्लिपिंग्स तो उसने Saumraj पे भी लगाई है, क्लिप्स के बेसिस पे क्या है, तुम वो अपनी क्लिप दे रहे हैं, हम अपनी क्लिप दे रहे हैं। प्रॉब्लम तो तब हो ना कि जब हम अपना क्लिप भी नहीं दे रहे, हम अपना क्लिप भी ना दे तब दिक्कत हो ना भाई, हम दे तो रहे हैं।
तो बस आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। बाकी भी मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Signing off.